हेलो दोस्तों, आज हम सुनेंगे बातें बातों की। बातें बातों की एक ऐसा podcast है जिसमें वो हर कंटेंट आपको सुनने को मिलेगा जो एक कहानी के ढांचे में नहीं ढलता। कभी बातें बातों की होंगी, कभी बातें पहाड़ों की होंगी, कभी बातें सफ़र की होंगी। जो बातें मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहती हूँ वो बातें बातों की इस सेक्शन के नीचे आपको सुनने को मिलेंगी। आज हम बातें बातों की में एक Kavita सुनने वाले हैं और ये Kavita जो है इसकी एक स्पेशल कहानी है, क्योंकि ये Kavita मैंने तब लिखी थी जब इस बारिश के मौसम की पहली बारिश हुई थी मेरे शहर में। मेरे शहर में बहुत सारी बारिश होती है हर साल और मुझे बारिश बहुत पसंद है। जब पहली बारिश हुई थी तो वो सुबह का वक्त था और मैं अपने रोज़मर्रा के घर के कामों में लगी हुई थी, पर ऐसा लग ही नहीं रहा था कि ये सुबह है। ऐसा लग रहा था कि ये शाम या रात का वक्त हो रहा है। इतना अंधेरा हो गया था, इतने काले बादल छाए हुए थे और मेरे मन में बारिश को लेकर एक मिक्स्ड फीलिंग थी। खुशी भी हो रही थी कि मौसम की पहली बारिश आ रही है और दूसरी जगह, और थोड़ी परेशान भी थी मैं कि अब बारिश में कपड़े नहीं सूखेंगे, कीचड़ हो जाएगा, घर गंदा होगा और मैं बारिश में कैसे सब कुछ मेंटेन करूँगी। तो इसी मिक्स्ड फीलिंग को इस Kavita में मैंने डालने की कोशिश की है। मज़ेदार बात यह है कि उस वक्त मेरे पास लिखने के लिए ना कागज़ था ना पेन था, और जब भी हमें कुछ सूझने लगता है उसकी स्पीड मैच करना और उसकी स्पीड मैच करके उसको कागज़ पे उतारना बहुत मुश्किल होता है। जो भी क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं वो मेरी बात को बिल्कुल समझ सकते हैं। तो मेरे हाथ में फ़ोन था तो मैंने फटाफट फ़ोन में उस Kavita को रिकॉर्ड कर लिया और फिर सोचा बाद में आराम से इत्मीनान से कागज़ पे उसे उतार लेंगे, पर वो हो नहीं पाया। और जब मैं कागज़ पेन लेके बैठी कि मैं उस Kavita को लिख लूँ ताकि मैं उसको अच्छे से सुधार के रिकॉर्ड कर सकूँ, तब वो Kavita मेरे फ़ोन से डिलीट हो चुकी थी। पर लकीली मुझे उस Kavita की पहली 4 लाइन याद थी, तो वो 4 लाइंस मैंने लिख ली और उसके बाद में उसके आगे की Kavita मैंने फिर से बनाई। ये Kavita भी अच्छी ही है, पर जो पहली Kavita थी जो उस वक्त मुझे सूझी थी वो बहुत ही स्पेशल थी, बहुत खूबसूरत थी। I will try कि मैं वो रिकवर कर पाऊँ, पर बहुत मुश्किल है। पर कोई बात नहीं, एक अनुभव मिला और इस अनुभव से ये सीख भी मिली कि जब भी आपको कुछ सूझे तो उसे ऐसी जगह पर लिख कर या नोट करके रखे जहाँ पर आप उसे वापस से रेफ़र कर सको। एंड इसीलिए मुझे कागज़ कलम इस्तेमाल करना लिखने के लिए बहुत पसंद है, क्योंकि जब भी आप लिखते हो तो वो कागज़ पे रहता है आपके पास। डिजिटल फॉर्मेट में जब आप लिखते हो या रिकॉर्ड करते हो तो गलती से डिलीट हो जाए, उसको रिकवर करना मुश्किल हो जाए, बहुत दिक्कतें होती है। In that sense I am very old school. तो बातें बहुत हो गई, अब Kavita शुरू करते हैं। पर उससे पहले अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो please like, share and comment ज़रूर करना। कोई भी कंटेंट कागज़ से लेकर उसे रिकॉर्ड करके, एडिट करके, यूट्यूब के माध्यम से, podcast के माध्यम से आप तक पहुंचाने में बहुत मेहनत लगती है, तो इस मेहनत की कदर ज़रूर करना। शुरू करते हैं आज की Kavita जिसका नाम है बारिश।
कसूर तेरा नहीं है ए बारिश के तू मनचली हो गई है। वक्त बेवक्त बरसती है, बेखौफ बरसती है। हम भी तो तुम्हें पहले सा प्यार नहीं करते, इसीलिए तो तू जिद्दी हो गई है। भूल गए हैं हम तेरी बूंदों से दिल खुलास खेलना। पता नहीं कब से हमने शुरू कर दिया कीचड़ और मच्छरों के लिए तुझे कोसना। भूल गए हैं हम खिड़की पर बैठकर तेरे संगीत के साथ गर्मा गर्म चाय का मजा लेना। अब तो हमें आदत हो गई है कटिंग चाय गटकने की, उसमें तुम्हें क्या दोष देना। गीले कपड़ों से परेशान हम तुझसे नाराज होते हैं। बोतल में पानी भरकर बेचने वाले हम जैसों को क्या पता बिना पानी के कैसे जीते हैं। भूल गए हैं हम कि तू नाराज हो गई तो पानी कहाँ से आएगा। ओवर कॉन्फिडेंस है हमें अपने आप पर कि कुछ न कुछ जुगाड़ हो ही जाएगा। किस्मत हमारी अच्छी है कि तू हमारे जैसी नहीं है। सब कुछ बुलाकर दिल खोलकर बरसती है। सूखे दिल और दिमाग वाले इंसानों की दुनिया का हर कोना भिगो देती है। गीली मिट्टी की खुशबू सूंघ कर गुनगुनाना भूल गए हैं हम ए बारिश तुझसे प्यार करना। भले मनचली होकर तू जिद कर ले, पर दिल बड़ा रखना। थोड़े नखरे दिखाना, नाराज होना, पर हमें ज़रूर माफ करना। बेवक्त बेखौफ ही सही, पर ज़रूर बरसना।